एक बार एक ब्राहमन को दाह संसकार के लिए ले जाया जा रहा था रास्ते में उसकी विधवा ने तुलसिदास जी को प्रणाम किया तो तुलसिदास ने उसे सौभाग्यवती कहकर संबोधित किया सौभाग्यवती का अर्थ है वह महिला जिसका पती जीवित हो विधवा ने तुलसिदास को बताया कि उसके पती की अभी अभी मृत्यू हुई है इसलिए उनकी बात सच नहीं हो सकती तुलसिदास जी ने कहा कि यह बात उनके होटों से निकल चुकी है इसलिए वह उसके पती को जीवित कर देंगे तुलसिदास जी ने राम का नाम लिया और ब्राहal पिर से जीवित हो गया यह सुनकर कि तुलसिदास किसी मृत व्यक्ति को जीवित कर सकते है अक्बर ने उनको बुलाया और चमतकार दिखाने को गा तुलसिदास जी ने कहा कि यह जूट है, मैं तो किवल राम को जानता हूँ अकबर बोला कि अगर ऐसा है तो राम को प्रकट करो, हम राम को देखेंगे तुलसिदास जी के मना करने पर उसने उन्हें फतहपुर सीकरी में कैद कर लिया कैद में तुलसिदास जी ने हनुमान चालीसा की रचना की और इसका जाप किया चालीस दिनों के बाद शहर में अचानक बंदरों की एक सेना आई और उन्होंने पूरे शहर में कहर बड़पा दिया एक हाफिज ने अकबर को बताया कि यह कैद में बंद तुलसिदास का चमतकार है यह सुनकर अकबर ने तुलसिदास सिक्षमा मांगी और उन्हें रिहा कर दिया तब से अकबर तुलसिदास जी का घनिष्ठ मित्र बन गया और उसने एक फरमान भी सुनाया कि श्री राम और हनुमान जी के अनुयाईयों को परिशान नहीं किया जाएगा